रुक जाओ।
नमस्कार दोस्तों, मैं DR NEHA JAIN मेरे चैनल समाधान कॉस्मेटिक में आपका स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, इसके पहले वाला वीडियो मैंने बनाया था पिंपल्स के बारे में। अब उसी सीरीज में आगे चलते हुए पिंपल्स का जो आउटकम होता है वो acne scar होता है। अब हम ये जो वीडियो है हमारा acne scar के बारे में है। दोस्तों, हर किसी को चमकती दमकती हुई चिकनी स्किन, स्मूथ स्किन बहुत अच्छी लगती है, लेकिन जब इसी स्किन पर गड्ढे होने लगते हैं तो हमारा चेहरा एकदम से खराब हो जाता है। यह दोस्तों बिल्कुल वैसा ही होता है जैसे हम किसी दीवार पर लंबे टाइम तक कील लगी रहने दें और फिर उस कील को निकालते हैं तो फिर क्या हो जाता है, उसमें गड्ढा हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इन सब परेशानियों में, इन acne scar की परेशानियों में होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत अच्छा काम करती है। होम्योपैथी में जो मेडिसिन होती हैं उसमें गड्ढे पूरी तरीके से भर जाते हैं और आपकी स्किन स्मूथ हो जाती है। तो पहली मेडिसिन है दोस्तों थूजा 200। इस मेडिसिन की दो-दो बूंद दिन में तीन बार लेनी है आपको। दूसरी मेडिसिन है silliciae 200, इसकी भी दो-दो बूंद दिन में तीन बार लेना है हमको। इसके अलावा एक मेडिसिन होती है Thiosinaminum 3x। यह इस मेडिसिन की दो-दो गोली, यह गोली फॉर्म में आती है मेडिसिन, इसकी दो-दो गोलियां दिन में तीन बार लेनी है फ्रेंड्स। तथा इसके साथ ही एक ज्ञान गंगा फार्मेसी का मार्क्स एंड स्ट्रक्चर ड्रॉप आता है। इस ड्रॉप को भी मैंने अपने पर्सनल यूज में काफी लिया है, काफी पेशेंट्स पर मैंने ट्राई किया है और इसका जो रिजल्ट होता है फ्रेंड्स बहुत अच्छा होता है। तो फ्रेंड्स, ये तो बात हो गई है acne scar में होम्योपैथिक ट्रीटमेंट की, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि पेशेंट बहुत लंबे टाइम बाद आता है तो उनके जो acne scar होते हैं उस कंडीशन में मेडिसिन बहुत स्लो डाउन वर्क करती है और पेशेंट को रिजल्ट बहुत अर्ली चाहिए होता है। तो ऐसी कंडीशन में हम कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स को प्रिफर करते हैं। इन कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स में हम दो प्रकार के कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स हम अपने हॉस्पिटल में करते हैं। पहला होता है माइक्रोडर्मेब्रेजन, है ना। माइक्रोडर्मेब्रेजन जो होता है इसमें थोड़ा सा पाउडर निकलता है और स्किन पर रबिंग किया जाता है। दूसरा प्रोसीजर माइक्रोनीडलिंग होता है और इसको हम पीआरपी के कॉम्बिनेशन में करते हैं। तो दोस्तों, इन दोनों प्रोसीजर्स के बारे में मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगी आपको। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए और मेरे चैनल समाधान कॉस्मेटिक को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.